शहर की बहू। <laughs> एक गांव में शकुंतला अपने बेटे रितेश के साथ रहती थी। रितेश की अब शादी की उम्र हो चुकी थी। शकुंतला उसके लिए लड़की ढूंढने की तैयारी शुरू कर रही थी, लेकिन शकुंतला की ख्वाहिश थोड़ी ज़्यादा ही बढ़ रही थी। कहती है, रितेश बेटा, मैंने सोच लिया है, मैं तो तेरे लिए शहर की ही बहू लाऊंगी। तभी रितेश कहता है, पर माँ, तू शहर की बहू कहाँ से लाएगी? तभी शकुंतला कहती है, अरे मेरे लाल, तू दिमाग मत लड़ा, बस तू शादी के मंडप में बैठ जाना, बाकी जिम्मेदारी मेरी है। सब कहते हैं ना, मेरी बहू ऐसी है वैसी है, अब देखना अपनी इज्जत को बढ़ाने के लिए कैसे मैं एक शहर की बहू लाती हूँ। ठीक है माँ, लेकिन शहर की बहू लाओगी कहाँ से? अरे कविता है ना, मेरे बचपन की सहेली, यहीं पर रहती थी इसी गांव में। लेकिन जब वह बीस बरस की हो गई तब उसके पिताजी को बड़ी नौकरी का बुलावा आ गया और वह शहर चली गई। उसी की बेटी है मानवी, उसके साथ तेरा ब्याह होगा। मैंने तो बात भी कर ली है और कल शगुन लेकर भी जाऊंगी। बचपन की सहेलियां शकुंतला और कविता एक दूसरे को मिलती हैं और दोनों परिवार आपसी सहमति से रितेश और मानवी का रिश्ता पक्का कर देते हैं और चंद दिनों में रस्मों रिवाजों से उन दोनों की शादी भी हो जाती है। शादी के बाद मुंह दिखाई के दिन गांव की सारी आस पड़ोस की औरतें शकुंतला के घर इकट्ठी हो जाती हैं। चल बहू, अब ना तू अपना ये घूंघट ओढ़ ले और अपना मुंह छुपा ले। मुंह छुपा लूं, लेकिन क्यों? इस बात पर शकुंतला अपनी बहू से कहती है, अगर तेरा चेहरा नहीं छुपाएगी तो मुंह दिखाई कैसे करेंगे? शकुंतला मानवी के साथ में सभी के सामने चेहरा दिखाती है तो सारे आश्चर्यचकित रह जाते हैं। वाह, इस कमल के चेहरे को नज़र ना लग जाए, वाकई तू बहुत भाग्यशाली है शकुंतला, तेरे घर शहर की बहू आई है। वह तो चाल चलन भी कितना सुंदर है और पढ़ी लिखी भी है, होनहार भी है। तभी शकुंतला इतराते हुए कहती है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरी बहू लाखों में होगी। अरे वादे की बड़ी पक्की हूँ मैं। ये शकुंतला। मानवी के आने से आसपास के घर वालों की नज़रों में शकुंतला की इज्जत बढ़ जाती है। रोज कई लोग उसकी तारीफ करते हैं, लेकिन शहर की बहू आने से जो घर में परेशानियां पैदा होने लगती हैं, शकुंतला और रितेश को उसका सामना करना पड़ता है। मम्मी जी, ये क्या है यार? क्या है यार का मतलब? मैं तेरी यार हूँ क्या? अरे तमीज उमीज कुछ सिखाई नहीं कविता ने। क्या? I don't know, आप ही फ़ोन करके पूछ लो ना। वैसे भी I don't think कि मुझे तमीज़ नाम का कोई सब्जेक्ट था। <laughs> अरे तमीज़ मतलब मैनर्स। अच्छा अच्छा, अरे सिलबट्टा एक बार यूज़ किया है जिसकी वजह से मेरे हाथों में छाले पड़ गए हैं। मेरी स्किन बहुत सेंसिटिव है और ये दो ढंग के पंखे तक नहीं है इस घर में, बूढ़े हो गए हैं दोनों पंखे, और रोज़ कुएँ से पानी निकाल निकाल कर पागल हो गई हूँ। तो हम क्या करें, यही होता है गांव का जीवन। हाँ मानवी, अब इसके अलावा तुम्हें और क्या चाहिए? मैं जानता हूँ कि सब कुछ एडजस्टमेंट से भरा हुआ है, मुश्किल है, लेकिन इन सब के साथ जीने की आदत डाल लो। तभी मानवी गुस्से से चिल्ला पड़ती है, क्या आप लोगों ने मुझे खरीद नहीं लिया है? मम्मी, आप मुझे घर का रिनोवेशन करना है, इस पत्थर के घर को ताजमहल बनाना है। मुझे फ्रिज, एसी और एंटरटेनमेंट के लिए बड़ा टीवी चाहिए और वाटर प्यूरीफायर भी। और हाँ, बाहर जो तबेला है ना, उसे भी यहाँ से हटाना होगा। अगर हम ये सब नहीं बदलेंगे तो गांव कभी नहीं बदलेगा। मानवी की मांगों को सुनकर शकुंतला व रितेश हैरान रह जाते हैं। अरे मानवी बहू, आज सुबह चाय की जगह कुछ और तो नहीं गटक लिया? ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रही है? नहीं नहीं बहू, हम ये सब ना पूरा कर सकते हैं। अरे ऐसे कैसे नहीं हो पाएगा, आपको करना ही होगा। जमीन कहने बेच दो, जो करना है करो, लेकिन मुझे इस लाइफ को अच्छी और क्लासी लाइफ बनाना है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं अपने मायके चली जाऊंगी, शहर, अपने घर। रितेश, नहीं नहीं ऐसा मत करो, मैं इंतजाम करता हूँ, तुम्हारी सारी मांगें पूरी होंगी, तुम बस थोड़ा सा वक्त दो। ओके, लेकिन यह थोड़ा वक्त अगर ज़्यादा वक्त हुआ तो फिर इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। मानवी गांव के भरे बाजार में बाहर जाते समय वन पीस और वेस्टर्न कपड़े पहनने लगी, जिसे देखकर सभी उसकी निंदा करते और बुराई करते और शकुंतला से कहते, तुम्हारी बहू छोटे कपड़े पहनकर गांव में घूमती है, हमारी नाक काटने का पूरा बंदोबस्त कर रखा है। तुम्हारे शहर से लाई हुई बहू ने तो हमें होन, हम तो सोचते थे कि होनहार होगी शहर की है तो, लेकिन यह तो तुम्हारी इज्जत की नैया पार करने पर तुली हुई है। शकुंतला को इन सब बातों का काफ़ी बुरा लगता है और वह गुस्से से मानवी को चिल्लाती है, मानवी, तुम्हारी अकल क्या घास चरने गई है? अरे माना कि शहरी हो, लेकिन जरा स्थिति का मान रख, मेरे और अपने पति का क्यों मान सम्मान बर्बाद कर रही हो? तभी मानवी कहती है, रितेश, क्या हुआ तुम्हारे इंतजाम का, हुआ या नहीं? और रही बात गांव के लोगों की, मेरे छोटे कपड़े पहनने की, तो गलती गांव वालों की नज़र की है, मेरी नहीं। मैं जैसा चाहे वैसी ही रहूंगी, आप मुझे इसी रूप में अपना लो। मानवी गुस्से में अपने कमरे में चली जाती है। शकुंतला और रितेश चिंताग्रस्त होकर एक दूसरे को देखते हैं। क्या सोचकर लाई थी और यहाँ क्या से क्या हो रहा है। दिन प्रतिदिन मेरे सर का पारा हाई करती रहती है। इस बहू से तो मैं तंग आ चुका हूँ, अब इस दलदल से बाहर निकालो माँ। हाँ बेटा। दिन ब दिन मानवी धीरे धीरे पूरे घर को बर्बाद करने और खाने के सिवा और कुछ नहीं करती। तभी एक दिन अचानक से प्रॉपर्टी के कागज़ शकुंतला मानवी के सामने रखती है और मानवी कहती है, अरे ये कौन से पेपर हैं? आपने ज़मीन मेरे नाम कर रहे हैं क्या? प्रॉपर्टी मेरे नाम करने के लिए thank you so much. Ritesh बोलता है, अरे जरा कागजों को हाथ में उठाकर तो देख लो, खड़े खड़े ही ख्याली पुलाव पका रही हो। मानवी उन कागजों को अपने हाथों उठाती है और तब देखती है कि वह तो तलाक के कागजात थे। रितेश, मुझे तलाक? हाँ, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। तभी शकुंतला कहती है, तुम कविता की बेटी थी, अरे जरा मान मर्यादा का पालन कर लेती। शहर की बहू हो तो क्या दुनिया में तुम ही शहर की तो हमें तो अपना बना लेती, लेकिन तुमने तो ऐसा भी नहीं किया। उल्टा तुम तो हमारी ज़मीन के पीछे और अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के बलबूते में हमें ब्लैकमेल करने लगी हो। पता नहीं क्या हो गया था मेरे दिमाग को जो मैंने तुम्हें अपनी बहू बनाने का सोचा, लेकिन नहीं, आज तुमने मुझे ये सीख दे ही दी कि वे चाहे गांव हो या शहर, जो लड़कियां अपनों को उन्हें प्यार और इज्जत नहीं दे सकती, वह एक सर्वगम सम, वह एक सर्वगुण संपन्न बहू नहीं बन पाती हैं। What ever, अच्छा है, मुझे भी बोर ही हो रहा था यहाँ पर। अब मैं डायरेक्टली एनआरआई से ही शादी करूँगी। लाओ पेपर।
मानवी साइन करती है और शकुंतला को अपने गलत सोच का एहसास हो जाता है। फिर आगे जाकर रितेश की शादी एक सुशील गांव की लड़की से होती है और वह अपना सुखी संसार गुजारते हैं। दोस्तों, ऐसी ही स्टोरी सुनने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.